नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Acharya Aekdev. आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है आप लोग कुशल मंगल से होंगे, स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात करेंगे इस एपिसोड में दैत्य गुरु शुक्र का गोचर परिवर्तन। शुक्र ग्रह मीन राशि से गोचर कर रहे हैं मेष राशि में, जहां पे पूर्व से ही देवगुरु बृहस्पति गोचर कर रहे हैं और अब जो है शुक्र का भी गोचर 24 अप्रैल 2024 को होने जा रहा है। तो मेष लग्न से लेकर के मीन लग्न तक, मीन राशि, मेष राशि से मीन राशि तक क्या प्रभाव देंगे। सर्वप्रथम यहाँ पे 1 मई से देवगुरु बृहस्पति मेष राशि के को छोड़कर वृषभ राशि में गोचर करेंगे। अब यहाँ पे दैत्य गुरु और देवगुरु बृहस्पति का युति होगा और ये दोनों के युति से क्या प्रभाव पड़ने वाला है सभी लग्नों पे, इसी पे ये वीडियो बना रहा हूँ। तो चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। दैत्य गुरु शुक्र 24 अप्रैल 2024 से बीस उन्नीस मई 2024 तक मेष राशि में गोचर करेंगे और शुक्र का समग्र रूप से क्या है, शुक्र का प्रतिनिधित्व जो है वो भगवान शुक्र देव स्वयं देवी लक्ष्मी और तत्व पुरुष के राशि में तत्व शुक्र धातु यौन तरल पदार्थ पुरुष के शरीर में वैरी महिला के शरीर में योनि तरल पदार्थ द्वारा किया जाता है। समस्त सृष्टि का बीज का समस्त प्रेम कला सौंदर्य का कारक है। मिलन मूल भूमि शुक्र ही निसंदेह अच्छी गाड़ी सुख का कारक ग्रह जो है वो शुक्र देव। गाड़ी, अच्छे रेस्टोरेंट, ये सब जितने भी सुंदरता का कारक है, हॉलीवुड, फिल्म सिटी जितने भी हैं, सोशल मीडिया, ये शुक्र से ही के कारक हैं। तो ये लाभकारी होंगे। सभी जातक के लिए एक महत्वपूर्ण ग्रह है। यदि अत्यधिक शक्तिशाली ग्रह जातक की कुंडली में अच्छी स्थिति में है तो शुक्र से संबंधित सभी गतिविधियों के परिणाम कई गुना बढ़ जाते हैं। लेकिन यदि आपका जातक की कुंडली में शुक्र खराब स्थिति में हो, नीच स्थिति में हो, तो शुक्र के लाभ काफी कम हो जाते हैं और जातक को प्यार, रिश्ते और अच्छी धन अर्जित करने में लाख प्रयत्न करना पड़ता है, तो पर भी संघर्ष करते करते फिर भी वहां तक नहीं पहुंच पाते हैं जो उनको मिलना चाहिए था। तो शुक्र का राशि परिवर्तन मेष लग्न के जातक के ऊपर शुक्रदेव मंगल के मूल त्रिकोण राशि में 24 अप्रैल से आ रहे हैं, 19 मई तक रहेंगे। इनकी युति देवगुरु बृहस्पति के साथ रहेगी। 1 मई तक उसके बाद देवगुरु बृहस्पति अपनी राशि का परिवर्तन करेंगे। 30 अप्रैल को शुक्रदेव अस्त भी हो जाएंगे जाएंगे। सभी लग्नों पर शुक्रदेव का क्या प्रभाव रहेगा, पूरा वीडियो देखिए, स्किप करके ना देखें। मेष लग्न और मेष राशि के जातकों के लिए दे शुक्रदेव का मेष राशि में गोचर प्रभाव आप मेष लग्न के जातकों के लिए अच्छा साबित हो सकता है। यह समय आपकी इच्छा की पूर्ति हो सकती है। आप समाज में अलग पहचान बनाने में आप सफल हो सकते हैं। इतना ही नहीं, शुक्र का यह गोचर आपके लिए धन लाभ के योग्य भी बना रहा है। प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी और अगर शादी विवाह के इच्छुक हैं तो इस वक्त आपका शादी का भी रिश्ता जुड़ सकता है। अगर आपके प्रेम संबंध में कोई खटास आ चुके थे, बातचीत नहीं हो रहा था, तो ये आप दोनों को नज़दीक मिलाने का काम करेंगे शुक्रदेव। और व्यापार बिजनेस में पार्टनरशिप में अगर कोई बिजनेस था तो वो भी आपका अच्छा होगा और इस टाइम में कोई आपको टेंडर अच्छा मिल सकता है। राजनीतिक से जुड़े हुए हैं तो इसमें भी आपको ज़बरदस्त सफलता मिलना मिलेगा। साथ ही जीवन साथी के का पूरा साथ मिलेगा। इस दौरान कारोबार और नौकरी में पद की तरक्की मिलेगी, पद प्रतिष्ठा मिलेगी। अब बात करते हैं वृषभ लग्न वृषभ राशि। वृषभ लग्न वृषभ राशि के जातकों का शुक्र आप का राशि परिवर्तन ल, आपके लग्न से बारहवें स्थान में होना आपके लिए लाभकारी हो सकता है। ऐशो आराम सुख में तो मिल ही जाए <clears throat> जाएगा, लेकिन आपके खर्चों में भी बढ़ोतरी की प्रबल संभावना है। कोर्ट कचहरी के मामले में धन खर्च हो सकता है। कहीं पे कोई बकझक वगैरह या किसी से भी इस वक्त आप मधुरता से ही बात करें। इस दौरान अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। इस समय में विदेश या किसी लंबी यात्रा के भी योग्य है, जहां से ये यात्रा से आपको बहुत बहुत लाभ मिलने की उम्मीद की जा सकती है। अब बात करते हैं वृषभ मिथुन लग्न मिथुन राशि। मिथुन लग्न मिथुन राशि शुक्र का आपके लग्न भाव लग्न से लाभ स्थान में आना कारोबार और पैसों का सुख साधन जीवन के लिए बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। इस समय में आपको धन लाभ हो सकता है। कारोबार में भी तरक्की के अवसर मिल सकते हैं। किसी महिला मित्र से आपको लाभ हो सकता है। और प्रेम संबंधों की बात करें तो इस अवधि में साथ <clears throat> जीवन साथी का पूरा साथ मिलेगा। परिवार के साथ समय व्यतीत हो सकता है। जीवन साथी के लिए यह समय बेहतर रहेगा। अब बात करते हैं कर्क लग्न कर्क राशि के जातकों का। शुक्र का कर्म भाव में आना आपके लिए शुभ संकेत है। आपके कारोबार में तरक्की मिल सकती है। किसी महिला मित्र का साथ लाभकारी साबित हो सकता है। आपका पारिवारिक जीवन सामान्य रहेगा। आप उनके साथ बेहतर समय व्यतीत कर सकते हैं। घर और वाहन सुख की प्राप्ति हो सकती है। इस अवधि में धन प्राप्ति के भी संकेत मिल रहे हैं। इतना ही नहीं नहीं विद्यार्थी भी पढ़ाई की ओर ध्यान ज़्यादा देंगे और उसमें मेहनत भी करेंगे और सफलता भी मिलेंगे। सिंह लग्न सिंह राशि के जातकों का भाग स्थान में शुक्र का आना सिंह लग्न वाले के लिए भाग उन्नति का संकेत दे रहा है। आपके कार्य क्षेत्र में बदलाव हो सकता है, कोई लंबी यात्रा भी हो सकती है। पूर्व में की गई मेहनत का फल इस दौरान मिल सकता है। आपको जीवन साथी का पूरा साथ मिलेगा। आपके मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। किसी भी प्रोजेक्ट में निवेश से आपको लाभ मिलना मिलेगा। कार्य में में प्रगति भी होगी। इस समय में आपका स्वास्थ्य भी बेहतर रहेगा। अब बात करते हैं कन्या लग्न कन्या राशि। कन्या लग्न कन्या राशि के जातक शुक्र आपके लिए लग्न से आठवें भाव में आ रहा है, जो कि आपके लिए धन हानि का कारण भी बन सकता है। इतना ही नहीं, आपके खर्चों में भी अनावश्यक रूप से बढ़ोतरी हो सकती है। इस स्थिति में आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहने की जरूरत होगी। पिता के स्वास्थ्य में भी गिरावट आ सकती है। हालांकि कैरियर में से जुड़ी कोई खुशखबरी भी आपको मिल सकती है। आपको मानसिक अशांति का एहसास हो सकता है। अगर आपके कुछ ऐसा हो सकता है जो कि गुप्त रोग भी आपको परेशान कर सकता है। अब बात करते हैं तुला लग्न तुला राशि के जातकों के लिए। तुला लग्न के, के स्वामी शुक्र आप शुक्र का सातवें भाव में गोचर आपके लिए शुभ साबित हो सकता है। इस अवधि में नए प्रेम संबंध शुरू हो सकते हैं। आपका व्यक्तिगत जीवन बेहतर रहेगा, साथ ही जीवन साथी से भी पूरा सहयोग मिलेगा। हालांकि किसी छोटी बात पर जीवन साथी के साथ मतभेद भी हो सकता है। कार्य क्षेत्र के लिए भी यह अवधि बेहतर है और इसमें प्रगति हो सकती है। व्यवसायिक तौर पर भी काम आएंगे बढ़ सकता है। इस अवधि में आपका स्वास्थ्य बेहतर रहेगा, जिसका लाभ आपको कार्य क्षेत्र में मिलेगा। अब बात करते हैं वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि के जातक। वृश्चिक लग्न वृश्चिक राशि शुक्र का गोचर आपके छठे भाव यानी स्वास्थ्य और दुश्मनों के कारक भाव में हो रहा है, जो आपके लिए समस्या खड़ी कर सकती है। इस समय में आपके वैवाहिक जीवन में कुछ समस्या खड़ी हो सकती है। स्वास्थ्य के लिए के लिहाजे से भी आपको सावधान रहने की जरूरत है। महिलाएं मित्र में के साथ संबंध बेहतर रखें, अन्यथा आपको परेशानी हो सकती है। व्यापार और कार्यस्थल पर विरोधियों और प्रतिद्वंदियों से सतर्क रहने की जरूरत हो सकती है। कार्य क्षेत्र में बेहतर माहौल रहेगा। अब बात करते हैं धनु लग्न धनु राशि के जातक। धनु लग्न धनु वाले के लिए शुक्र का यह परिवर्तन आपके पंचम भाव में हो रहा है। यह आपके प्रेम संबंधों के लिए बेहतर साबित हो सकता है। हालांकि साथी जीवन साथी के साथ किसी बात पर झड़प भी हो सकता है। अविवाहित के लिए रिश्ते तय हो सकते हैं। इस अवधि में कला के क्षेत्र में सफलता हासिल हो सकती है। इस अवधि में संतान पक्ष की ओर से कोई सकारात्मक खबर मिल सकती है। बच्चों की शिक्षा संबंधी चिंता का भी साधना हो <clears throat> संभावना हो सकती है। मकर लग्न मकर राशि शुक्र आपके लग्न से सुख भाव में आना आपके लिए लाभकारी हो सकता है। आप अपने पार्टनर के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत कर पाएंगे। कार्य क्षेत्र में भी आपका प्रदर्शन बेहतर रहेगा। इस अवधि में आपकी वित्तीय स्थिति बेहतर हो सकती है। संपत्ति के लेन देन में संबंधी मामलों में भी आपको लाभ हो सकता है। परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। अगर आप विदेश जाना चाहते हैं तो विदेशों से भी आपको लाभ मिलेगा। कुंभ लग्न कुंभ राशि, शुक्र आपके पराक्रम के भाव में आ रहे हैं। इससे आपके पेशेवर और वित्तीय जीवन में स्थिरता स्थिरता बनी रहेगी। परिवार के साथ कहीं घूमने की योजना बन सकती है। किसी छोटी यात्रा पर भी आप जा सकते हैं। आपको किसी शुभ समाचार की भी प्राप्ति हो सकती है। इस अवधि में परिवार और पारिवारिक जीवन साथी के साथ बेहतर समय व्यतीत कर सकते हैं। कोई नया रिश्ता बन सकता है। भाई बहनों के साथ रिश्ते में मधुरता आ सकता है। मीन लग्न मीन राशि के जातकों, शुक्र का धन भाव में शुक्र के आने से धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं। आप अपनी वाणी से लोगों को आकर्षित कर सक, सकेंगे। आय के नए स्रोत उत्पन्न होंगे। विवाहितों को ससुराल से लाभ मिल सकता है। भाई बहनों से सहायता मिल सकती है। इस अवधि में जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखें। इसी के साथ ये शुक्र का मीन राशि से मेष राशि में गोचर परिवर्तन प्रभाव मेष लग्न मेष राशि, मीन लग्न और मीन राशि के जातकों को कैसा प्रभाव रहेगा वो इस एपिसोड में मैंने बता दिया। अब जो है अगला जो है एपिसोड जो बनेगा वो आपका गुरु सभी ग्रहों के युति के अनुसार बनेंगे। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को यहीं पे विराम देता हूँ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें और प्रेम से बोलिए राधे राधे राधे।